दोस्तों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Defects ऑफ ब्रिक, जो कि हमारा BRICKS का थर्ड लेक्चर है, जिसमें हम देखेंगे different types of Defects of bricks, जो कि टोटल है एट टाइप्स के, जो कि पेपर में आते हैं। बाकी जो भी कोई एक्स्ट्रा हो तो वो मत पढ़ना आप, क्योंकि वैसे सिलेबस बहुत ज़्यादा होता है। तो ये इसमें वैसे ही मैंने मेन मेन सारे जितने भी होते हैं Defects सब कवर किए हैं। और देखेंगे ब्रिक masonary, और लास्ट में देखेंगे हम bonds. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले Defects ऑफ ब्रिक में फर्स्ट डिफेक्ट देखते हैं chips. Deformation of shape of brick caused by rain drops falling on hot bricks. Basically जब BRICKS हॉट होती हैं, हम निकाल के रखते हैं उसको, या फिर वो अपनी हॉट स्टेट में होती है, उस स्टेट में अगर उस पर बारिश हो जाए तो उससे जो डिफेक्ट अकर होगा वो होता है चफ्स। ट्रेंच किल्न। तो जैसा कि हमने देखा था, जो हमारी बुल ट्रेंच किल्न होती है वो सीज़न प्रूफ तो होती नहीं है, रेनी सीज़न प्रूफ। तो उसमें रेनी सीज़न में हम काम नहीं कर सकते। तो उसमें जो ब्रिक होंगी जो रखी होंगी उस पर बारिश आएगी, क्योंकि वहाँ पे परमानेंट रूफ तो होती नहीं है कोई। तो उस पर जब बारिश गिरेगी और मान लो ब्रिक अगर हमारी हॉट स्टेट में हुई उस टाइम, या कूलिंग होने के लिए रखी हुई हुई हॉट हुई, उस पर जो बारिश गिरेगी तो उससे जो डिफो वो डिफेक्ट होगा उसको बोलते हैं चफ्स। तो इसमें आपको बस ये याद रखना है, rain drops falling on hot bricks, इससे जो डिफेक्ट आएगा वो चफ्स होगा, ये आपको याद रखना है। सेकेंड है cracks. Due to excess water and lumps of lime. जब हमारा ज़्यादा पानी हो जाए ब्रिक अर्थ में या फिर उसमें लम्स ऑफ लाइम बन जाए, तो उस, उससे जो हमारे क्रैक्स आएंगे ब्रिक में, इसकी वजह से उसको ही बोलेंगे हम क्रैक्स। नॉर्मली तो क्रैक्स ही है, तो इसको क्या ही इसमें आएगा, इसमें तो कोई क्वेश्चन ओ मतलब क्वेश्चन आने की वो नहीं है कुछ चांसेस। नेक्स्ट हमारा एफ्लोरेसेंस, इसके बारे में तो लगभग सबको पता होगा। ये तो एक्सेस सॉल्ट्स की वजह से होता है। जब सॉल्ट्स हमारे जो सरफेस एरिया है हमारा ब्रिक का उस पर आ जाते हैं और वाइट पैचेस बन जाते हैं, उसको बोलते हैं हम efflorescence. Formation of white patches on brick due to alkalis और सॉल्ट्स, तो इसको बोलते हैं एफ्लोरेसेंस।
देखिए ये है एफ्लोरेसेंस, जैसा आपको दिख ही रहा होगा, जो ये वाइटिश पैच, पैचेस आए हुए हैं BRICKS के ऊपर, ये सारे सब सॉल्ट ही हैं, ये सब सॉल्ट हैं जैसे कि आपको दिख रहा है, इसको एफ्लोरेसेंस बोलते हैं। और ये आपको वैसे ही दिख जाएगी बाहर से ही, इसके लिए आपको कोई टेस्ट वेस्ट ऐसा कुछ करने कंडक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे आपको दिख जाएगा सामने से ही। ये BRICKS पे आ जाते हैं सॉल्ट।
फोर्थ हमारा lamination. Due to entrapped air in the voids of clay, thin lamina air layer is produced on the brick face which weather out on exposure to air. Such bricks are weak for structure. जब हमारी जो, जो एयर है वो एंट्रैप्ड हो जाए हमारे ब्रिक अर्थ में, मतलब उसमें अगर हमारे जो अर्थ जो हमारी ब्रिक है उसके अंदर वॉइड्स रह जाए और उसमें हमारी एयर एंट्रैप्ड हो, जिसकी वजह से हमारी जो ब्रिक है वो उसका जो फेस है वो वीक हो जाएगा और वो निकल जाएगा, जिसकी जिसकी वजह से जो डिफेक्ट आएगा वो होगा लैमिनेशन। जैसे कि मान लो हमारी ये ब्रिक है, मान लो हमारी ब्रिक है, इसका जो सरफेस है, जैसे मान लो इसका सरफेस ये वाला इस साइड से ये एक्सपोज्ड है एयर से, और यहाँ पे वॉइड्स थे मान लो जिसमें एयर एंट्रैप्ड थी, तो इसकी वजह से जो ये सरफेस है, ये वाला जो सरफेस है, ये वीक पड़ जाएगा और यहाँ से कुछ वियर आउट हो जाएगा, ऐसे ऐसे ही इतना इतना हिस्सा इसका निकल जाएगा, फॉल ऑफ कर जाएगा। तो इस जो ये जो डिफेक्ट होगा इसको हम बोलते हैं लेमिनेशन।
देखिए इसको लेमिनेशन बोलते हैं। वैसे तो आपको लेमिनेशन का मतलब ये पता होगा कि आप एक प्लास्टिक शीट अपने डॉक्यूमेंट्स पे या उस पर जो आप रैप रैप करवाते हैं या फिर रैपिंग करवाते हैं अपनी किसी भी चीज़ पे, मोबाइल पे, बाइक पे, उसको एक तरह से वो लेमिनेशन ही होता है, एक प्रोटेक्टिव शीट या फिर एक लेयर चढ़वाना। पर इसमें यहाँ पे लेमिनेशन का मतलब ये है कि जो हमारी ब्रिक है उसमें से एक लेयर एक तरह से, जब लेयर में हमारी ब्रिक टूटे, यहाँ पे भी मतलब लेयर ही है, लेयर के रूप में बात हो रही है। आप एल से लेमिनेशन और एल से लेयर याद रख सकते हैं कि हमारी जो BRICKS की लेयर है वो उतरती है, इसमें टूट के गिर जाती है। जैसे इसमें दिख रहा है आपको एक एक परफेक्ट लेयर आपको दिख रहा है, यहाँ से पता लग रहा है छोटी सी लेयर गिरी है, तो इसलिए इसको लेमिनेशन बोलते हैं।
फिफ्थ हो गया हमारा ब्लिस्टर्स। ब्लिस्टर्स होते हैं broken blisters are generally formed on the surface of sewer pipes and drain tiles due to air imprisoned during moulding of clay. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इन जो भी ये जो वाले जो डिफेक्ट होगा ये ज़्यादातर वहीं पे आएगा जहाँ पे BRICKS हमने यूज़ किए हैं सीवर पाइप्स में या ड्रेन टाइल्स में, क्योंकि ये उन्हीं के सरफेस पे हो रहा है। तो जो ऐसी BRICKS होंगी जो सीवर पाइप्स या ड्रेन टाइल्स में होंगी और उनके अंदर एयर ट्रैप्ड होगी, तो वहाँ पे कौन सा डिफेक्ट आएगा? ब्लिस्टर्स। ये आपको याद रखना है। जब नॉर्मली एयर एंट्रैप्ड हो तो कौन सा डिफेक्ट आएगा? लेमिनेशन। और जब इसमें सीवर पाइप्स में या फिर ड्रेन टाइल्स में या फिर जो भी पानी की चीज़ है वहाँ पे एयर एंट्रैप्ड हो और जो डिफेक्ट आएगा वो होगा ब्लिस्टर्स। सिक्स देखते हैं हमारा bloating. Spongy swollen mass formed on the brick surface caused by carbonaceous and sulphur matter present in the brick. अगर हमारी जो ब्रिक है उसके अंदर कार्बोनेशियस या सल्फर मैटर प्रेजेंट है, उसकी वजह से जो हमारी ब्रिक है वो उसका जो मास है वो स्पॉन्जी टाइप, स्पॉन्जी मतलब जिसमें वॉइड्स बहुत ज़्यादा हो और लाइट हो जाए, वेट जो है हमारी ब्रिक का लाइट हो जाए या फिर वॉल्यूम बढ़ जाए, जैसे हमारी नॉर्मल ब्रिक है और इसके बाद अगर ये ब्रिक हमारी थोड़ी इसके अंदर वॉइड्स ज़्यादा हो जाए तो ये इसका वैसे ही वॉल्यूम बढ़ जाएगा, इसके अंदर वॉइड्स हो जाएंगे बहुत सारे छोटे बड़े अजीब से, और इसका जो मास है वो स्पॉन्जी लाइक हो जाएगा। तो ऐसे जो डिफेक्ट होगा उसको हम बोलेंगे ब्लोटिंग। ब्रिक स्पॉलिंग, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है irregular portion of brick break away and fall off due to heating of water inside the brick.
इसका मतलब ये है कि इसमें हम वो ये पता नहीं लगा सकते कि ब्रिक कहाँ से टूटने वाली है। Irregular portion of brick break away, कहीं से भी ब्रिक टूट सकती है, जिसका कारण होता है heating of water inside the brick. कि मतलब अगर ब्रिक के अंदर पानी है और वो गर्म हो रहा है, उसकी वजह से जो ब्रिक टूटेगी और, और नीचे गिर जाएगी, उसको बोलते हैं BRICKS फॉलिंग।
जैसे कि आप देख रहे हैं BRICKS फॉलिंग बोलते हैं इसको, BRICKS फॉलिंग, जिसमें जो ये BRICKS के टुकड़े हैं ये अपने आप ऐसे ही कहीं कहीं से टूट के गिर जाते हैं। ये भी एक तरह का डिफेक्ट है BRICKS में।
ब्लैक कोर, ब्लैक कोर है brick core becomes dark colour और black due to presence of bituminous matter and carbon in the brick clay. अगर ब्रिक, ब्रिक क्ले में हमारा, हमने प्रिपरेशन ऑफ क्ले करते वक्त जो हमने बताया था ना कि हम उसमें चीज़ें मिक्स करते हैं, मतलब इंग्रेडिएंट्स एक्स्ट्रा मिक्स करते हैं, उस समय हमने अगर बिटुमिनस मैटर उसमें मिला दिया या फिर कहीं से भी आ गया एक्स्ट्रा और कार्बन ज़्यादा हो गया हमारी ब्रिक में, तो उसकी वजह से जो हमारी ब्रिक है, जैसे मान लो ये ब्रिक है हमारी, तो इसको अगर हम बीच में से यहाँ से तोड़ेंगे तो हमारी ब्रिक में बीच में यहाँ पे ये हमने मान लो ब्रिक तोड़ी है, ऐसे थी ये ब्रिक, तो ये बीच में यहाँ से ब्रिक जो यहाँ पे कुछ काला काला सा दिखेगा आपको अलग ही, तो उसको बोलते हैं ब्लैक कोर। इस डिफेक्ट को ये आपको वैसे ही दिख, सामने से दिख जाएगा, इसको ज़्यादा कुछ पता लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऊपर वाले में तो फिर भी थोड़ी कन्फ्यूजन हो सकती है कि ब्रिक टूट रही है इधर उधर, पर ब्लैक कोर तो आपको वैसे ही दिख जाएगा अगर आप बीच में से ब्रिक को तोड़ेंगे तो।
देखिए दोस्तों, ऐसा होता है कुछ BRICKS में ब्लैक कोर जो दिखेगा आपको। ब्लैक कोर, कोर मतलब होता है कभी भी कोर का मतलब ये होता है जो सेंटर पार्ट हो या जो मेन पार्ट हो। तो यहाँ पे दिख रहा है आपको जो सेंटर है ब्रिक का अंदर का, वो बिल्कुल काला हुआ है, इसलिए इसको ब्लैक कोर बोलेंगे। ये भी आपको आसानी से नाम याद हो सकता है अगर इसका आप मतलब देखें तो। साफ दिख रहा है यहाँ पे जो कोर है इसका वो ब्लैक है, ये आप देख रहे हैं ना, ये अलग ही ब्लैक हो रखा है पूरा, तो इसलिए इसको ब्लैक कोर बोलते हैं। मैं आपको और पिक्चर दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमने लॉन्गिट्यूडनली क्रॉस सेक्शन में काटी हुई है, वहाँ पे हमने विड्थ वाइज क्रॉस सेक्शन में काटी हुई थी ब्रिक। फिर यहाँ भी दिख रहा है आपको जो हमारा ब्लैक कोर है पूरा। ये इसमें क्या क्या दिखाया हुआ है, ये जो है हमारी ये ओवर ओवरबर्न ब्रिक है, ये वाली जो ये ओवरबर्न का मतलब है ज़्यादा जल गई है कुछ, जितनी जलनी चाहिए थी उससे ज़्यादा जल गई, जब ये बिल्कुल काली पड़ी हुई है। देखिए जैसे जल के काली पड़ जाती है ना चीज़ें, ज़्यादा जल जाए तो ऐसे ही ज़्यादा जल गई है इसलिए काली पड़ गई है, इसलिए ओवरबर्न ब्रिक है। ये अंडर बर्न है कि मतलब ये अच्छे से जल ही नहीं पाई। और ब्लोटिंग में देखिए, ब्लोटिंग में ऐसी जो शेप है ब्रिक की वो आ नहीं पाती, ऐसे अजीब सी शेप हो जाती है, ऊबड़ खाबड़ सी, इसको इस डिफेक्ट को बोलते हैं ब्लोटिंग। ये यहाँ पे ये ब्लोटिंग है, ये ओवरबर्न, ये ओवर बर्न ब्रिक है, ये वाली, ये अंडर बर्न है और ब्लैक कोर ये है। ब्लैक कोर तो मैंने आपको बताई थी, जैसे कि ब्लैक कोर में मतलब जो सेंटर पार्ट है वो ब्लैक पड़ा था, देखो इसमें भी देखिए ब्लैक है ये।
तो यहाँ पे हमारे टाइप्स ऑफ Defects कंप्लीट होते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं जिसका नाम है ब्रिक masonary. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं। बस इसमें आपको मेन चीज़ क्या याद रखनी है, मेन चीज़ इसमें आपको ये सब जो इसमें लिखा हुआ है ये सब याद रखना है। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो ये इसमें जो फिगर्स हैं ये आपको याद रखनी है कि इनका नाम क्या क्या होता है। अगर ब्रिक को बीच में से तोड़ दें यहाँ से ऐसे तो इसको बोलते हैं क्वीन क्लोज़र। अगर इसको वन थर्ड बचाएँ, मतलब वन फोर्थ बचाएँ बस, बाकी तीन चीज़ तीन पार्ट जो है उसको हटा दें हम, तो उसको बोलते हैं क्वीन क्लोज़र क्वार्टर। क्वार्टर का मतलब वन फोर्थ ही होता है और हाफ का मतलब वन बाय टू होता है। तो आपको ये याद रखना है। फुल ब्रिक तो है, आपको पता है कैसी होती है। किंग क्लोज़र जो एक पार्ट हटा दें हम ब्रिक का तो उसको किंग क्लोज़र बोलते हैं। बेवेल्ड क्लोज़र का मतलब हो गया कि हम उसके हाफ लेंथ तक क्लोज़र नहीं ले जाएँगे, हम उसके फुल लेंथ तक ले जाएँगे उसको, हाफ विड्थ में और हाफ उसकी लेंथ में। जब हम उसको काट देंगे तो होएगा किंग क्लोज़र। जब हाफ लेंथ में, ये हाफ लेंथ तक और ये हाफ विड्थ तक जब हमने काटा तो ये हो गया किंग क्लोज़र। और जब उसकी हाफ विड्थ तक, जो कि ये है हाफ विड्थ, और फुल लेंथ तक हम काट देंगे तो हो गया बेवेल्ड क्लोज़र। दिख रहा है ना आपको, ये फुल लेंथ है यहाँ पे और यहाँ पे हाफ है, एल बाई टू लिखा है ये रहा, और ये पूरा यहाँ पे बी बाई टू मतलब इसकी हाफ ब्रेड्थ है। तो ब्रेड्थ तो यहाँ भी इसकी, मतलब विड्थ तो यहाँ पे भी इसकी हाफ है और लेंथ यहाँ पे फुल है इसकी, एल है। अगला है, एक मिनट, बेवेल्ड बेट किसको बोलेंगे? बेवेल्ड बेट बोलेंगे बोलेंगे अगर हमने किसी एंगल पे ब्रिक को तोड़ा, ये, ये एल, ये जो एल नहीं है ये एंगल का साइन है डिग्री वाला, तो मतलब हमने ब्रिक को इसको किसी एंगल पे तोड़ा तो इसको बोलेंगे बेवेल्ड बेट। अगर उसको ब्रिक को हमने हाफ तोड़ा लेंथ वाइज तो एल बाई टू लेंथ को हमने तोड़ा और एल बाई टू को रख लिया तो उसको हाफ बेट बोलेंगे। अगर थ्री बाई फोर्थ लेंथ को हमने रख लिया तो उसको बोलेंगे थ्री क्वार्टर बेट। अगर इसको हमने फोर्टी फाइव या सिक्सटी डिग्री पे इसको हमने इसके पीस को हटाया ब्रिक के, तो इसको बोलेंगे मिट्रेड क्लोज़र। आपको मेनली ये नाम याद रखने हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट है। Queen closure, queen closure quarter ये आपको याद हो जाएगा, किंग क्लोजर भी याद होगा आपको, बेवेल्ड क्लोजर बस ये आपको ये याद रखना है एक्स्ट्रा क्या होता है, और बेवेल्ड बैट। बेवेल्ड जहाँ भी आए इसका मतलब हम किसी एंगल पे तोड़ रहे हैं, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था, यहाँ पे एंगल क्या था, यहाँ पे एंगल था कि हमने बेसिकली इसको यहाँ पे एंगल बेसिकली हमने इसको यहाँ पे किसी एंगल पे तोड़ा, नहीं यार गलत हो गया। तो आपको ये सारे नाम याद रखने हैं, queen closure, queen closure quarter, bevelled bed, half bed, three quarter bed, king closure, mitred closure, bevelled closure, ये आपको याद रखने हैं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और ये पेपर में पूछे जाते हैं। अब इनके बारे में जानते हैं कि जो हमारी इसमें कुछ टर्म्स हैं वो हमें याद क्या क्या रखनी है, जो बेसिक टर्म्स हैं। जैसे कि हमारी ये ब्रिक है कोई, तो इसमें आपको दिख ही रहा होगा कि स्ट्रेचर बोलते हैं, जो ये लेंथ वाइज जो हमारा पार्ट होता है इसको स्ट्रेचर बोलते हैं, जो ये पार्ट है। और हेड किसको बोलते हैं, हेड बोलते हैं जो सामने हमें दिखता है हेड, इसको हेड बोलते हैं। और जो ऊपर वाला पार्ट होता है या फिर नीचे वाला पार्ट होता है उसको, उसको बेड बोलते हैं। बेड बेसिकली नीचे वाले पार्ट को ही बोलते हैं, पर अगर ऊपर वाले पार्ट को अगर आप उल्टा रख दें तो भी बेड बोलेंगे उसको। अरे यार गलत हो गया दोस्तों। ये हमारी ब्रिक है, इसमें जो हमारे लेंथ वाइज वाला पार्ट है इसको हम स्ट्रेचर बोलते हैं। जो ये सामने पार्ट दिख रहा है आपको सबसे छोटा विड्थ वाला, विड्थ वाइज इसको बोलते हैं हेड। और इनके जो नीचे होगा ऐसे जो लेंथ वाइज पार्ट होगा हमारा उसको बोलेंगे, इसमें ये बी, बी होगा और ये वाला पार्ट हमारा एल होगा, इसको बोलेंगे बेड। जैसे कि आप देख सकते हैं long face of brick nineteen into nine centimetre that is called stretcher. Shorter face of brick nine into nine centimetre is called head. Bed lower face of brick nineteen into nine centimetre इसको बोलेंगे बेड। क्लोज देखिए दोस्तों क्लोजर का मतलब क्या है। क्लोजर का मतलब है portion of brick with cut made longitudinally is use to close a bond at the end of the course. BRICKS की लाइन, कोर्स का मतलब है एंड ऑफ कोर्स का मतलब क्या है, BRICKS की लाइन, मतलब BRICKS की लाइन के, के लास्ट में जब हम बॉन्ड ब्रेक करने के लिए, बॉन्ड एक तरह से क्या, कौन सा बॉन्ड के जो हमारी, जो हमारी BRICKS की लाइन चली आ रही है वो ऐसे ना हो कि लास्ट में जाके एक परफेक्ट हॉरिजॉन्टल लाइन बन जाए। It prevents joints of successive courses to come in a vertical line, कि जो हमारी BRICKS की लाइन चली आ रही है वो एक वर्टिकल लाइन में ना जाए ताकि उसमें bonds कम ब-, ना बन पाए, इसलिए हम क्लोजर यूज़ करते हैं। देखिए हम आपको समझाता हूँ, ऐसे आपको समझ नहीं आएगा। देखिए एक मिनट, जैसे कि आप यहाँ देखिए, यहाँ देखिए आप फ्लेमिश इंग्लिश बॉन्ड में, जैसे कि हमारी ये, जैसे कि हमारी एक लाइन चली आ रही थी, ये BRICKS की लाइन थी हमारी, ठीक है। उसमें अगर हम यहाँ पे फुल ब्रिक यूज़ करते हैं तो ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन में आ जाते हैं दोनों यहाँ पे, है ना? और ये अगर हॉरिजॉन्टल लाइन में आ जाती तो ये जो एक पॉइंट बन जाता है ये वाला, इसको बोलते हैं वर्टिकल लाइन। ये वर्टिकल लाइन नीचे तक ऐसे ही बनती फिर फिर यहाँ से इस वॉल का यहाँ से हटने का चांसेस होते हैं, मतलब यहाँ से टूट सकती थी वॉल। पर जब हमने ये क्लोज़र यूज़ किया, इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, क्वीन क्लोज़र, लिखा भी हुआ है क्वीन क्लोज़र। तो इसको हमने यूज़ किया तो यहाँ पे एक लाइन नहीं बन पाई परफेक्ट। लाइन का मतलब है कि ये इमेजिनरी लाइन है एक तरह से, कि यहाँ पे ऐसे नहीं होना चाहिए कि जो वॉल्स है वो एक दूसरे से हट जाएँ, वॉल्स आपस में लगे ना या फिर अच्छे से बॉन्ड ना हो उनका, उनका दोनों वॉल्स का, इन दोनों वॉल्स का आपस में बॉन्ड हो जाए। इसके लिए यहाँ पे ये क्वीन क्लोज़र हमने यूज़ किया है। ऐसे यहाँ पे यूज़ किया है, फिर यहाँ पे यूज़ किया है और फिर यहाँ पे यूज़ किया है। तो इसको इनको बोलते हैं क्लोज़र। यहाँ पे कुछ कुछ भी हो सकता है, क्वीन क्लोज़र भी हो सकता है और ये हाफ बैट भी हो सकता है, थ्री बाई फोर बैट भी हो सकता है। ये देखिए यहाँ पे हमने three by four bat use किया है, यहाँ पे हेडर ये three by four bat use किया है यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हमने ये क्वीन क्लोज़र यूज़ किया है, यहाँ पे भी क्वीन क्लोज़र यूज़ किया है। ये देखिए वन टू थ्री में हमने क्वीन क्लोज़र यूज़ किया है, फोर फाइव सिक्स में हमने क्वीन हेडर यूज़ किया है। ये क्वीन क्लोज़र है ये वाला और ये क्वीन हेडर है। अभी इनके बीच में डिफरेंस आपको बताऊंगा मैं थोड़ी देर में, अभी आप देखें बस कि क्वीन इस बेसिकली क्लोज़र का काम होता है कि वो वर्टिकल लाइन को बनने से रोकता है। अब वर्टिकल लाइन क्या होती है अभी बताता हूँ आपको मैं, इस डायग्राम से समझिए आप। देखिए ये होती है वर्टिकल लाइन, ये यहाँ पे, क्योंकि अगर यहाँ पे हमने ऐसे ब्रिक रखी होती और यहाँ पे भी हेडर यूज रखी होती और यहाँ पे हमने स्ट्रेचर रखा हुआ है दो BRICKS का, तो ये यहाँ से BRICKS के इस इस वॉल के यहाँ से टूटने के चांसेस थे, क्योंकि ये एक वर्टिकल लाइन बन गई है, मतलब यहाँ पे बॉन्ड नहीं है, यहाँ पे बॉन्डिंग अच्छी नहीं हुई है। तो इसको अवॉइड करने के लिए हम क्लोज़र यूज़ करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक क्लोज़र यूज़ किया है, एक क्लोज़र यूज़ किया है जब यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन नहीं बनी। अगर यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन ऐसे बन जाती, अगर हम यहाँ पे भी हेडर यूज़ करते, यहाँ पे हेडर यूज़ करते, यहाँ पे भी हेडर यूज़ करते और यहाँ पे भी हेडर यूज़ करते, तो एक वर्टिकल लाइन बन जाती है ऐसे। तो इस, तो इस वॉल का जो ये वाली वॉल है और इस वॉल का जो बची हुई है, ये जो है जितनी भी है, इन दोनों का आपस में बॉन्डिंग नहीं होती और यहाँ से टूटने के चांसेस होते हैं इन दोनों वॉल के अलग अलग। ये ना हो इसलिए हम, इसलिए हम यहाँ पे क्लोज़र यूज़ करते हैं। या तो कुछ तोड़ देते हैं ब्रिक को बीच में से लॉन्गिट्यूडनली, या फिर उसको विड्थ वाइज तोड़ देते हैं बीच में से, वो यूज़ कर लेते हैं, या फिर एक क्वीन हेडर यूज़ करते हैं, ऐसी चीज़ें यूज़ कर लेते हैं। तो इसको बोलते हैं क्लोज़र।
अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट थिंग एरिस। क्लोजर हमने देख लिया था, अब देखते हैं एरिस क्या होती है। एरिस होती है एज ऑफ ब्रिक, या ब्रिक के एज को ही एरिस बोलते हैं। फिर देखते हैं quoin. Quoin it is a corner generally at right angle of a wall. ये देखो आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये लिखा राइट एंगल मतलब ये है कि ये यहाँ से दूसरी साइड भी होगी, ऐसे भी होगी ये, या फिर अगर जैसे ये वॉल ऐसे जा रही होगी ऐसे, तो ये यहाँ पे होगी, ये यहाँ तक होगी ऐसे दूसरी वॉल के साथ में। तो ये राइट एंगल मतलब ये कॉर्नर पे होगी बेसिकली। राइट एंगल का मतलब ये है कि ये कॉर्नर पे यूज़ होगी quoin, quoin at corners. Next हमारा क्या है, फ्रॉग। फ्रॉग का मतलब जो इंडेंटेशन होती है हमारी ब्रिक के अंदर, वो उसको ही बोलते हैं frog. No frogs on wire cut bricks, two frogs from pre stressed bricks rule and one frog on handmade brick. इसका मतलब ये है कि फ्रॉग किस किस में बनता है और किस किस में नहीं बनता है। No frog on wire cut bricks, जो वायर कट BRICKS होती हैं उसमें कोई फ्रॉग नहीं बनता। Two frogs for press cut bricks, press cut bricks में दो फ्रॉग बनते हैं और one frog at handmade brick, जो हम हैंडमेड ब्रिक बनते हैं हमारी टेबल मोल्डेड और हैंड मोल्डेड से, उसमें एक, एक फ्रॉग बनता है जो हमारी घरों में बेसिकली यूज़ होती है, वही होती है वो हैंड मोल्डेड या फिर टेबल मोल्डेड वाली। तो नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट हमारा perpend, imaginary vertical line which includes vertical joint between two adjacent bricks. तो परपेंड क्या होता है, imaginary vertical line between two adjacent bricks, उसको ही बोलते हैं परपेंड। यहाँ के देख लीजिए आप डायग्राम में, तो चलेगा क्या है, देखो ये रहा परपेंड, ये जो लाइन जा रही है ऊपर तक, इमेजिनरी लाइन बोलते हैं इसको। कि यहाँ पे अगर हम चाहते तो हमने वैसे अवॉइड कर दिया वर्टिकल लाइन को बनना, पर हो सकता था यहाँ पे वर्टिकल लाइन बन जाती, तो इमेजिनरी यहाँ पे बन सकती थी, इसलिए उसको बोलते हैं परपेंड। बनी नहीं है, जब बन जाएगी तो उसको बोलेंगे वर्टिकल लाइन, जब बनी जाएगी, जैसे कि यहाँ पे बनी गई है, क्योंकि यहाँ पे दो हेडर यूज़ किए हैं, ये, ये हेडर यूज़ किए हैं दो, फिर दो स्ट्रेचर यूज़ किए हैं यहाँ पे, फिर ये यहाँ पे हेडर यूज़ किया है, इसकी वजह से वर्टिकल लाइन बन चुकी है यहाँ पे, लेकिन इमेजिनरी यहाँ पे बन सकती थी, इसलिए उसको बोलेंगे परपेंड। अगला है रैकिंग बैक। रैकिंग का, का मतलब termination of wall in a stepped fashion, कि मतलब वॉल का एंड होना स्टेप्ड फैशन मतलब हो गया सीढ़ी टाइप में, मतलब कि ऐसे कि आपने वॉल का एंड मतलब दीवार का आपने एंड ऐसे किया है इस स्टाइल में, तो उसको बोलेंगे रैकिंग बैक, जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये हो गया रैकिंग बैक। और नेक्स्ट हमारा टूथिंग। टूथिंग मतलब termination of wall in such a way that each alternate course at the end projects to provide adequate bond if wall continued in future. इसका मतलब ये है कि हम, अ, ऑल्टरनेटली वॉल पे ऐसे कुछ वॉल का एंड करेंगे, ताकि अगर हमें फ्यूचर में इससे आगे वॉल बनानी हो तो हम वो भी बना सकें। जैसे कि हमने ऐसे एंड कर दिया वॉल का, यहाँ पे फुल ब्रिक थी ये और ये हाफ ब्रिक थी, तो हम फ्यूचर में यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐसे ब्रिक लगा के, इसके पे बता देता हूँ, जैसे हमने ऐसे एंड किया ब्रिक वॉल का, यहाँ पे फुल ब्रिक थी। उसके बाद अगर हमारे फ्यूचर में हमें बनानी हो यहाँ पे कोई ब्रिक, तो हम कैसे बनाएंगे, ऐसे बन जाएगी उससे आगे। यहाँ पे हमने ये, ये फुल ब्रिक यूज़ हो गई हमारी, यहाँ पे लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पे ये फुल ब्रिक यूज़ हो गई, फिर फुल ब्रिक यूज़ हो गई, यहाँ पे फुल ब्रिक हो गई, इससे आगे कंटिन्यू हो जाएगी ऐसे वॉल। तो इसलिए इसको, इसको टूथिंग बोलते हैं। इस वाली जो ये हम जो वॉल एंड करते हैं ऐसे स्टाइल में, इसको बोलते हैं टूथिंग, इस स्टाइल में, ऑल्टरनेट फैशन में। नेक्स्ट देखते हैं bonds in brick wall. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको समझ आ गया तो बहुत ईजी है, और अगर आपको नहीं आया तो आप अलग-अलग वीडियो देखते रहो यूट्यूब पे, आपको फिर भी समझ नहीं आएगा, पर है बहुत ईजी है, आपको एक, एक बार बस थोड़ा ध्यान से देखना होगा। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं English bond consist of alternate course of header and stretcher. जैसे आप, मैंने आपको बताया, ये वाला जो लेंथ वाइज वाला पार्ट हो तो स्ट्रेचर बोलते हैं, और जो सामने से ब्रिक ऐसे दिखती है ऐसे, जो ये वाला पार्ट है हमारा, इसको बोलते हैं हेडर। तो इन दोनों का ऑल्टरनेट कोर्स, जैसे कि कुछ दिख रहा है, पहले इसमें आप जैसे कि पहले इसमें लगाया हुआ है ये रहा, ये पहले इसमें स्ट्रेचर वाली वो है एक कोर्स। एक मिनट में कलर चेंज करता हूँ। जैसे कि आपको दिख रहा है इसमें ये एक है ऊपर वाला, ये है स्ट्रेचर वाला कोर्स। सेकंड हमारा हो गया हेडर वाला कोर्स, फिर स्ट्रेचर वाला कोर्स, मतलब एक स्ट्रेचर वाली ब्रिक की लाइन, फिर हेडर वाली ब्रिक की लाइन। कोर्स का मतलब ब्रिक की लाइन है, ठीक है। उसको बोलेंगे इंग्लिश बॉन्ड, अगर ऐसे ब्रिक लगी हुई है तो फैशन में। और इसमें हम यूज़ कौन सा करते हैं, जो हम कॉर्नर पे हमारा क्लोज़र यूज़ करते हैं ताकि वर्टिकल लाइन ना बने, उसके लिए यूज़ करते हैं हम क्वीन क्लोज़र इसमें, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और इसमें minimum one brick thickness wall इतनी तो बनती है, जब भी इंग्लिश बॉन्ड बनेगा वरना नहीं बनेगा। For wall thickness then 1.5 brick, 1.5 का मतलब है एक ये ब्रिक वाली वॉल हो गई और फिर एक हेडर वाली भी हो गई, तो इतनी वाली जो ब्रिक की वो होगी थिकनेस होगी, ये यहाँ से यहाँ तक की थी थिकनेस होगी। ऐसी वॉल के लिए English bond is stronger than Flemish bond. ऐसी में इंग्लिश बॉन्ड जो है वो फ्लेमिश बॉन्ड से स्ट्रॉन्गर होता है। अगर हमारी डेढ़ ब्रिक की जो हमारी वॉल की थिकनेस है तो उसके लिए हमारा जो इंग्लिश बॉन्ड होगा वो फ्लेमिश बॉन्ड से हमेशा स्ट्रॉन्ग होगा, ये बात आपको याद रखनी है। और इंग्लिश बॉन्ड को क्या बोलते हैं, इंग्लिश बॉन्ड को डच बॉन्ड भी बोलते हैं, ओल्ड इंग्लिश बॉन्ड को। ये बात भी आपको याद रखनी है, एमसीक्यू में पूछ सकते हैं ये चीज़ें मतलब। अगला देखते हैं फ्लेमिश बॉन्ड। तो Flemish bond, in this bond और हमारा कुछ रह तो नहीं गया इंग्लिश बॉन्ड में। टू ब्रेक वर्टिकल जॉइंट्स जैसे कि हाँ हमने देखा था कि वर्टिकल जॉइंट्स को सक्सेसिव कोर्सेज में रोकने के लिए क्या यूज़ करते हैं हम, क्वीन क्लोजर यूज़ करते हैं। ये भी आपको याद रखना है, मैंने बता दिया था, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं हमारा Flemish bond. In this bond each course bricks की line consist of alternate header and stretcher. To break vertical joints in successive courses, queen closure are inserted in alternate courses next to the queen header. Economical bond than English. ये बॉन्ड इंग्लिश बॉन्ड से तो इकोनॉमिकल होता है, लेकिन स्ट्रॉन्ग नहीं होता, ये आपको याद रखना है। इकोनॉमिकल इसलिए होता है क्योंकि इसमें जो हमारा जो वेस्ट जो, जो हमारा मोटार का जो you consumption होगा वो कम होगा इंग्लिश बॉन्ड के मुकाबले। इंग्लिश इकोनॉमिकल होगा क्यों ऐसे? तो Flemish bond, in this bond each course consist of alternate header and stretcher. के मतलब इसमें पहले एक हेडर रखा होगा और फिर एक स्ट्रेचर रखा होगा, ऐसे होगा। ये मान लो ये हेडर रखा था, अब स्ट्रेचर रखे हैं दो, फिर हेडर रखा है, फिर दो स्ट्रेचर रखे हैं, ऐसे रखे होंगे इसमें। जैसे कि आप देख सकते हो नीचे, ये यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए पहले स्ट्रेचर रखे हैं, फिर हेडर रखे हैं, फिर स्ट्रेचर रखे हैं, फिर बीच में एक ये क्वीन क्लोजर है, फिर यहाँ पे ये वो क्या रखा है, फिर ये हेडर रखा है। तो ऐसे रखा होता है इसमें। तो इसको बोलते हैं, बोलते हैं हम Flemish bond. To break vertical joint in successive courses queen closure inserted. जैसे कि मैं बताया आपको क्वीन क्लोजर रखा होता है, ये भी यहाँ पे ये भी क्वीन क्लोजर रखा हुआ है ताकि हमारा जो वर्टिकल जॉइंट्स है वो फॉर्म ना हो। कस वो courses next to the queen header. अगर हाँ एक, एक लाइन पे हमारा ये रखा होता है और दूसरी लाइन पे हमारा क्वीन हेडर भी रखा होता है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं आप। जैसे कि क्वीन हेडर क्या होता है, क्वीन हेडर होता है एक लगभग जो थ्री बाय फोर्थ होता है एक तरह से। To break vertical joints in successive courses, queen closure are inserted in alternate courses next to the queen header. Economical bond than English. के मतलब सक्सेसिव कोर्सेज का मतलब है कि ऑल्टरनेट कोर्सेज में एक, एक कोर्स में क्वीन हेडर होगा, दूसरे में क्वीन क्लोजर होगा, फिर क्वीन हेडर होगा, फिर क्वीन क्लोजर होगा, ऐसे होगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये क्वीन क्लोजर लगा हुआ है और ये क्वीन हेडर है इधर, तो इसमें लिखा हुआ है वन टू थ्री में क्वीन क्लोजर है और फोर फाइव सिक्स में क्वीन हेडर है। ये होता है कि हमारे जो वर्टिकल जॉइंट्स है वो ना बने, इसके लिए। Economical bond than English, Flemish bond English bond से इकोनॉमिकल होता है।
ये बात है आपको याद रखनी है। इकोनॉमिकल क्यों होता है? क्योंकि इसमें मोटार कम लगता है इसमें इंग्लिश बॉन्ड के मुकाबले। और इंग्लिश बॉन्ड में मोटार ज़्यादा लगता है BRICKS पे, क्योंकि उसमें ऐसे कभी सिर्फ हेडर हेडर लगी होती है किसी को, वो क्या बोलते हैं BRICKS कोर्स में किसी लाइन में, फिर सिर्फ वो लगी होती हैं स्ट्रेचर स्ट्रेचर, तो इसमें ब्रिक मोटार ज़्यादा लगता है, बल्कि इसमें एक हेडर होती है फिर स्ट्रेचर होती है, तो इसमें मोटर कम लगता है, तो ये इकोनॉमिकल ज़्यादा है इंग्लिश से। तो हमारे फ्लेमिश बॉन्ड के दो टाइप होते हैं, सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड और डबल फ्लेमिश बॉन्ड। इनके बीच में मेन डिफरेंस क्या है, जो सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड है उसमें जो एक साइड पे वॉल हमारी, जैसे मान लो ये वॉल है पूरी, ऐसे वॉल है, इसमें यहाँ पे ये है, ये हेडर है, फिर स्ट्रेचर, फिर हेडर, फिर स्ट्रेचर, फिर हेडर, फिर स्ट्रेचर, ऐसे लगे हुए हैं। तो ये हेडर है और ये स्ट्रेचर है। ये अपीयरेंस आएगी। ये अपीयरेंस हमारी अगर एक साइड वॉल के एक फर्स्ट एक साइड पे आ रही है तो उसको बोलते हैं सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड, और अगर ये वॉल के दूसरी साइड पे आ रही है, दोनों साइड आ रही है, तो इसको बोलेंगे हम डबल फ्लेमिश बॉन्ड। बेसिकली बस यही डिफरेंस होता है, और ज़्यादा और कोई डिफरेंस नहीं होता। ये हमारी वॉल की जब हमारी मिनिमम वन ब्रिक वॉल होनी चाहिए डबल फ्लेमिश बॉन्ड के लिए, इसके बिना ये सेम अपीयरेंस नहीं आएगी। और इस सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड में हमारी मिनिमम वॉल थिकनेस होनी चाहिए 1.5 ब्रिक वॉल, मतलब डेढ़ वॉल की हमारी ब्रिक वॉल की थिकनेस होनी चाहिए, और इसमें वन ब्रिक वॉल की हमारी थिकनेस होनी चाहिए। देखिए दोस्तों, ये हमारा डबल फ्लेमिश बॉन्ड। अब इसको डबल क्यों बोलते हैं, इसको डबल क्यों बोलेंगे, ये है डबल फ्लेमिश बॉन्ड। अब डबल क्यों है, क्योंकि इसकी फेस जो हमारा ये वाली साइड होगी, जो हमें बाहर से दिख रही है, ये वाली साइड पूरी, ये फेस हमारा होगा, फेस फर्स्ट साइड है ये, और ये जो हमें पीछे से दिख रही होगी ये वाली साइड, ये सेकंड साइड है, ये इसको बोल देंगे बैक। तो ये दोनों हमें सेम दिखेंगी, जैसा हमें सामने से ये दिख रहा है पूरा कि एक हमारे स्ट्रेचर आ रहा है, फिर हेडर आ रहा है, फिर स्ट्रेचर आ रहा है, फिर ये हेडर आ रहा है, फिर स्ट्रेचर आ रहा है। जो हमें ये पूरी यहाँ पे दिख रहे हैं ना, ये जैसे भी ऐसे हमको पीछे से दिखेगा डिज़ाइन पूरा, तो इसलिए इसको डबल फ्लेमिश बॉन्ड बोलते हैं कि हमें दोनों साइड से दिखेगा कि ये जो डिज़ाइन है हमारा, ऐसा नहीं कि सिर्फ यहाँ से दिख रहा है और पीछे से कुछ अलग ही दिखेगा अजीब सा, कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं, दोनों साइड से सेम दिखेगा, इसलिए इसको डबल फ्लेमिश बॉन्ड बोलते हैं। और इसमें हम अपने जो वर्टिकल जॉइंट है उसको ब्रेक करने के लिए क्या यूज़ करते हैं, ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, इसको क्वीन क्लोजर बोलते हैं। ये लॉन्गिट्यूडनली या लेंथ वाइज हाफ ब्रिक होती है।
इसके, इसलिए इसको हाफ़ क्वीन क्लोजर ही बोलते हैं। और जो हमारी वन फोर्थ उसको क्वार्टर क्वीन क्लोजर बोलते हैं। ये आपको याद होगा, मैंने आपको इसमें सिखाया था, जिसमें आपको मैंने BRICKS की वो बताई थी, शेप्स और वो सब उसमें बताया था मैंने आपको। दोस्तों, ये हमारा सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड जैसे कि आपको दिख ही रहा है। इसमें हमें मिनिमम जो वॉल थिकनेस है वो हमें डेढ़ या 1.5 बोलते हैं जिसको 1.5 ब्रिक लेंथ की चाहिए, क्योंकि एक तो फुल ब्रिक हो गई और एक ये हाफ़ ब्रिक हो गई, इसलिए इसमें मिनिमम थिकनेस इतनी इतनी चाहिए जब भी ये बनेगा single Flemish bond. Single Flemish क्यों बोले? क्योंकि इसकी जो एक साइड होगी, ये मान लो हमारी फेस वाली साइड है, ये हमें दिख रही है सामने से, तो इसमें ये जो हमारा डिज़ाइन है, ये हेडर मतलब स्ट्रेचर और ये हेडर फिर स्ट्रेचर फिर हेडर, ये जो डिज़ाइन बन रहा है हमारा ऐसे जो हमें पूरा दिख रहा है हेडर स्ट्रेचर वाला, ये दूसरी साइड नहीं दिखेगा, सिर्फ इसी साइड दिखेगा, फेस की साइड, इसलिए इसको बोलते हैं सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड। और इसमें हमें वर्टिकल जॉइंट ना बने इसके लिए क्या यूज़ करते हैं, जैसे सबको दिख ही रहा है, ये ये हो गई हमारी क्वीन क्लोजर, और ये जो इतना यहाँ पे ये वाली ब्रिक है ये हो गया हमारा थ्री बाय फोर बैट। इनको यूज़ करते हैं हम, दो यूज़ करते हैं, एक क्वीन क्लोजर और एक थ्री बाय फोर बैट। तो ये भी आपको याद रखना है कि हम सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड में जॉइंट ना बने इसके लिए क्या क्या यूज़ करते हैं। इसमें हम दो यूज़ करते हैं, एक तो क्वीन क्लोजर हो गया, एक थ्री बाय फोर बैट हो गया। ठीक है दोस्तों,
अगला हम देखते हैं स्ट्रेचर या रनिंग बॉन्ड। इसका मतलब है कि all bricks are laid at stretchers, all bricks are laid at stretchers मतलब सब स्ट्रेचर स्ट्रेचर पोजीशन पे हमारी BRICKS जो होंगी वो लगाई होंगी, और इसमें हम कॉर्नर पे या फिर जो हमारा रनिंग जो वर्टिकल जॉइंट्स है उसको अवॉइड करने के लिए हाफ बैट का यूज़ करेंगे, मतलब आधी ब्रिक यूज़ करेंगे इसमें हम लेंथ में हाफ हमारी जो ब्रिक होगी उसको यूज़ करेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा स्ट्रेचर या फिर रनिंग बॉन्ड।
देखिए दोस्तों, ये हमारा स्ट्रेचर बॉन्ड, क्यों? क्योंकि इसमें हम स्ट्रेचर साइड जो है ब्रिक की वो यूज़ कर रहे हैं सिर्फ, और यहाँ पे मिनिमम ब्रिक जो विड्थ वो होगी, थिकनेस होगी, वो हाफ ब्रिक होगी, क्योंकि हमें हाफ ब्रिक ही मिल रही है। साइड से देखने पे हम देखें तो यहाँ से हम देखें ये, ये हाफ ब्रिक साइज़ ही है इतना, तो इसलिए इसको हाफ ब्रिक वॉल बोलेंगे। और इसमें जो हम वर्टिकल जॉइंट ये सक्सेसिव कोर्सेज में, मतलब एक लाइन से दूसरी लाइन में सेम ये लाइन ना बने, ताकि जैसे ये वाली लाइन बन जाती है, इसके लिए यहाँ पे बीच में ब्रिक आ गई है। अगर ये लाइन बनती है ऐसे तो ये यहाँ से वॉल जो है हमारी वो फेल होने के चांसेस थे, इसलिए ना बने वर्टिकल जॉइंट, इसलिए हम यहाँ पे हाफ बेट यूज़ करते हैं। दिख रहा है आपको लास्ट में हाफ ब्रिक है यहाँ पे, ये दिख रहे हाफ बेट, इसलिए यहाँ पे हम हाफ बेट यूज़ करते हैं। हाफ बेट का मतलब हाफ ब्रिक होगी length wise.
All bricks are laid at stretchers, two vertical joint in successive courses, half bat is used, half brick wall. इसको हाफ ब्रिक वॉल भी बोलते हैं स्ट्रेचर बॉन्ड वाली को।
Header bond, all bricks are laid at headers. जब सारी हेडर पोजीशन पे हमारी BRICKS लेड हो तो उसको बोलेंगे header bond. To avoid vertical joints we use three by four batts. Three by four bat हम यूज़ करेंगे वर्टिकल जॉइंट्स को अवॉइड करने के लिए। In each alternate course at queen corners, कि मतलब जो हमारे कॉर्नर्स होंगे वहाँ पे हम three by four bat use करेंगे, और ये use for footings in foundation.
दोस्तों ये हमारा हेडर कोर्स या हेडर बॉन्ड भी जिसको बोलते हैं, इसमें देखिए हमने क्या यूज़ किया हुआ है। इसमें हमने three by four bat use किया हुआ है ताकि जो हमारी वर्टिकल जॉइंट वाली लाइन है उसको हम अवॉइड कर सकें। बस इसमें आपको याद रखना है कि हमें इसमें थ्री क्वार्टर बैट यूज़ किया है। थ्री क्वार्टर मतलब थ्री बाय फोर बैट हमने ये यूज़ किया है इसमें। आपको ये याद रखना है क्योंकि आपको सब बॉन्डों में ये याद रखना है कि हमने जो हमारी वर्टिकल जॉइंट है उसको ना बने वो उसके लिए क्या क्या यूज़ किया हुआ है। जैसे इंग्लिश बॉन्ड में हमने क्या यूज़ किया था, किंग क्वीन क्लोजर। उसके बाद हमने इसमें हेडर में कौन सा यूज़ किया है, थ्री बाय फोर बैट। ऐसे हमने फ्लेमिश में और इन सब में कंबाइन भी यूज़ किए हैं किसी किसी में। फ्लेमिश में हमने क्वीन क्लोजर भी यूज़ किया है और थ्री बाय फोर बैट भी यूज़ किया है। ऐसे हम स्ट्रेचर में कौन सा यूज़ करते हैं, स्ट्रेचर में हम हाफ बैट यूज़ करते हैं। तो ये सब आपको याद रखना है।
तो यहाँ पे हमारा जो BRICKS का चैप्टर है वो ख़त्म होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे टिम्बर। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपको ये हमारा BRICKS का चैप्टर लाइक अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और दोस्तों में शेयर करना। तो आगे हम इसमें क्वेश्चंस भी लेके आएंगे BRICKS के।